इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम abdomenanatomy के अंदर पेरिटोनियल कैविटी में सुपाइन पोजीशन के अंदर आने वाला सबसे मोस्ट डिपेंडेंट पाउच जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। और ये पाउच जो है वो कहाँ पे सिचुएटेड है, उसकी बाउंड्री क्या है, दस स्ट्रक्चर जो है वो हम बाउंड्री के अंदर याद करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। पाउच, Hepatorenal Pouch, नाम ही है हेपेटोरिनल। सो हम यहाँ पे जो है वो फोकस करने वाले हैं लीवर एंड किडनी के बीच में। सो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि एब्डोमेन जो है वहाँ पे हम जो है वो पोस्टीरियर साइड जो वाले पार्ट जो है वहाँ पे अभी शिफ्ट हो रहे हैं। बोनी स्ट्रक्चर सारे मैं अभी के लिए हाइड कर देता हूँ। और यहाँ पे अभी आपको फोकस करना है कि ये जो peritoneum का फोल्ड है, ये peritoneum का फोल्ड, ये लीवर जो है और ये किडनी है, उन दोनों के बीच में ये जो peritoneum का फोल्ड जो है वो जाता है, then it folded on itself, और वहाँ पे एक पाउच जो है वो फॉर्मेशन करता है जिसका नाम है Hepatorenal Pouch. तो अभी मैंने आपको बोला कि दस चीज़ें जो है वो दस चीज़ें इसके बारे में हम याद करेंगे। सो लीवर वाला जो पार्ट जो है और उसके साथ में जो है वो गॉल ब्लैडर, वो उसके हम जो है वो एंटीरियर स्ट्रक्चर्स में लेंगे या, और ये जो किडनी है और उसके लेवल पे जो सारी यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो हम पोस्टीरियर स्ट्रक्चर्स में लेंगे। अभी के लिए मैं ये स्ट्रक्चर्स को देखने के लिए जो है वो इसको हाइड कर देता हूँ। सो आपको यहाँ पे समझ लीजिए कि यहाँ पे ये एक पाउच वाला जो पार्ट जो है यहाँ पे जो है वो है, ठीक है। तो उसके एंटीरियर साइड में जो है वो कौन सी चीज़ें आ जाएगी, तो दो चीज़ें याद रखनी है। Right lobe of the liver जो है वो उसकी कौन सी surface, inferior surface, and this is the gall bladder. Perfect, दो चीज़ें हो गई। अभी हम पोस्टीरियर साइड में अगर हम जाए तो यहाँ पे हमको मिल जाएगा क्या, किडनी। कौन से साइड की किडनी जो है वो यहाँ पे इस पाउच के एंटीरियर वाले स्ट्रक्चर्स में आ जाएगी, that is the right kidney या। एंड उसके साथ साथ यहाँ पे जो है वो राइट सुप्रारीनल ग्लैंड, दो चीज़ें ये हो गई उसके पोस्टीरियर पार्ट में। उसके साथ साथ ये जो कॉलन जो है वो यहाँ पे ascending then continues as the transverse, तो ये हेपेटिक फ्लेक्सर ऑफ कॉलन जो है वो, और उसके साथ साथ जो यहाँ पे जो peritoneum का फोल्ड आता है उसको बोलते हैं हम ट्रांसवर्स मीजोकोलन। परफेक्ट। एंड दूसरा कोई स्ट्रक्चर यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ये जो है सेकंड पार्ट ऑफ डिओडिनम और उसके साथ जो है वो head of the pancreas. So ये छह चीज़ें। तो यहाँ पे जो अंदर इस तरीके से जो ये पाउच जाएगा उस पाउच के पोस्टीरियर रिलेशन वाले पार्ट के अंदर, यस पोस्टीरियर यहाँ पे जो रिलेशन वाला जो पाउच आए, जो आएगा जिसके अंदर हम राइट साइड की किडनी, उसकी जो सुप्रारीनल ग्लैंड, यहाँ पे जो हेपेटिक फ्लेक्सर ऑफ कॉलोन, उसका जो ट्रांसवर्स मीजोकोलोन, उसके बाद यहाँ पे second part of duodenum and head of the pancreas, ये सारे चीज़ें जो है वो उसके पोस्टीरियर रिलेशन में ले लेंगे।
सुपीरियर साइड में जो हमको याद रखना होता है उसके अंदर हम याद रख सकते हैं सुपीरियर साइड में ये जो लिगामेंट जो है उसको बोलते हैं coronary ligament of the liver. उस coronary ligament of the liver का इंफीरियर पोर्शन, उसके दो पार्ट है। कोरोनरी लिगामेंट का एक सुपीरियर है वो तो बहुत ही ऊपर की तरफ है, एक नीचे वाले पार्ट में जो है वो इंफीरियर, वो उसके सुपीरियर रिलेशन में हम याद रख सकते हैं। और इंफीरियर रिलेशन के अंदर हमको सिंपली याद करना होता है कि it is communicating with the peritoneal cavity. इसी को अगर आपको डायग्राम से समझना है या सो बीडीसी बुक के अंदर Hepatorenal Pouch, मॉरिसन्स पाउच जो है उसका दूसरा नाम है, वो भी याद रख लेना। ये डायग्राम जो है वो आपको एग्जाम के अंदर ड्रॉ करना है, बराबर, जिसके अंदर बहुत ही सिंप्लीफाइड स्कीमेटिक डायग्राम है ये, जिसमें ये लीवर एंड उसका गोल ब्लैडर वाला जो पार्ट जो है वो एंटीरियर साइड है। यहाँ पे जो है वो किडनी, सुप्रारीनल ग्लैंड है, फिर ये second part of duodenum, pancreas, वो उसका जो है वो पोस्टीरियर पार्ट दिखाया। और यहाँ पे जो है it is communicating with to the sac, peritoneal cavity जो है उसके साथ उसका जो है वो कम्युनिकेशन है। तो इसका क्लिनिकल इंपॉर्टेंस क्या है? तो जब भी यहाँ पे कुछ भी पस वगैरह बढ़ता है तो बेसिकली जब सुपाइन पोजीशन में हम सो जाते हैं तो ये वाला जो पाउच जो है that is the most dependent part, वो वाला जो चीज़ जो है आप इस डायग्राम से भी समझ सकते हो। हमने एक लेक्चर के अंदर जो है वो रेक्टो यूट्राइन पाउच समझा, अभी जो हमने Hepatorenal Pouch समझा। तो basically that is more dependent than this the recto uterine. तो फ्लूइड वाला जो है वो यहाँ पे जो है वो कलेक्शन हो सकता है। यहाँ पे फ्लूइड मेनली किस तरीके से आता है? मेनली एब्सेस। कौन सा एब्सेस जो है वो मोस्टली कॉमन होता है? तो सबफ्रेनिक एब्सेस, जो डायफ्राम वाला जो है वहाँ पे नीचे वाली सबफ्रेनिक स्पेस के अंदर जो पस कलेक्शन होता है वो पस कलेक्शन जो है वो यहाँ पे जो है वो कलेक्शन हो सकता है। सो आई होप कि आपका जो है वो Hepatorenal Pouch के रिलेटेड सारी जो क्वेरीज जो है वो अब सॉल्व हो चुकी होगी। Thanks for listening.